वही हुआ आप देख पार है यहां पर गाड़ी हमारी लग चुकी है और यह जो पूरी हैड लाइट आप देख रहे हैं यह भी पूरी टूट चुकी है दोस्तों और इसको चैन्ज करवाना पड़ेगा नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आज के हमारे इस वीडियो के अंदर और दोस्तों आज मैं सिर्षा के अंदर आया हूँ और हमारी ही गाड़ी एक जगा लग गई दोस्तों आप देख पार हैं यहां पर गाड़ी की जो लाइट है वो तूट चुकी है और यहां मै आया हूं सिर्षा के अंदर ओटो मार्केट के अंदर मैं आपको दिखाना चाहता हूं कहां पर आया हूं आप देख पा रहें दोस्तों कंबोज मोटर पर माया हूं कंबोज यह सोप है यहां पर यह ओनर आपको दिखाई दे रहें दोस्तों इनसे भी बात करेंगे और बाद काम करने के बाद गाड़ी में डेंट निकालने के बाद कैसा रजल्ट है वो आपको जुरूर दिखाऊँगा मैं बने रहें वीडियो के अंदर दोस्तों गाड़ी की जो हैडलाइट है उसको चेंज कर रहे हैं पूरा प्रोसेस आपको दिखाने वाला हूं किस परकार स मैंने दिया गाड़ी की हैडलाइट को दूसरी नही जो लाइट है वो डालने के कितने पैसे मेरे लगे वो भी आपको बताने वाला हूं और गाड़ी की बोरनट पे जो डेंट आ गया था उसको निकालने का कितना पैसा मेरा लगा और कैसा काम किया मेकैनिक भाई ने वो भ बाई ने मांगे थे बोले 500 रुपे लगेंगे और मैं निकाल दूँगा और मैंने दोस्तों 500 रुपे ही दिये हैं बाई को और जो भी डेंट था बोरनट के अंदर पूरा निकल गया और लगबग आपको बता देता हूँ दोस्तों डेड़ से दो गंटे का टाइम लगा था और पूरी मैंनत से बाई ने काम किया और गाड़ी में बहुत ही अच्छा काम किया और गाड़ी का जो डेंट था वो निकाल दिया और लास्ट में आपको दिखाने वाला हूँ पर पर कैसी लग रही है गाड़ी पूरा दैंट निकलने के बादब बने रहें वीडियो के अंदर आप भी यहाँ पर आ सकते हैं सिर्शा के अंदर ओटो मारकेट के competent अपनी गाड़ी का काम करवा सकते हैं मैं आपको पूरा एडरस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ उसाथ में जो मेकैनिक भाई या स्टिस भाई उनके मॉबाईल नमबर भी आपको दूँगा जिस पर आप कॉल करके ज़्यादा जानकरी ले सकते हैं सिर्शा के अगर आप आसपास में रहते हैं अपनी गाड़ी का काम करवाना चाहते हैं तो आप यहां पर आ सकते हैं उस तिस भाई से बात भी कर सकते हैं सारी जानकरी आपको वीडियो के अंदर अवेलेवल कराई जाएगी दोस्तो आपकी गाड़ी पर अगर रबिंग का काम आप करवाना चाहते हैं तो वो भी आप यहां पर आकर ठीक करवा सकते हैं और रबिंग करवा सकते हैं आप देख पा रहे हैं आई टॉन्टी गाड़ी है इस पर रबिंग का काम चल रहा है और लगबग दोस्तो एक हैच्छ बैक गाड़ी का यहां पर आपको पैसा देना पड़ेगा 1400 से 1500 रुपे तक का चार्ज यहां पर किया जाता है इसके बाद गाड़ी में जो रजल्ट है वो आपको मैं दिखाना चाता हूँ दोस्तो इस साइड के अंदर रबिंग होई है आप देख पा रहे हैं आपको दिखाएंगे कैसी है नई लाइट और गाड़ी कम्पलिट त्यार होने के बाद कैसी दिखती है वो सारी जानकारी आपको देने की कोशिश करूँगा दो मकैनिक भाई यहां पर लगे हुए दोनों काम कर रहे हैं गाड़ी की लाइट को ओपन किया जा रहा है इसके बाद नई जो लाइट है आमने लिए है वो इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे और आपको दिखाएंगे लाइट कैसी लगती है हमारी गाड़ी के अंदर जब चैंज होगी तो सारी जानकारी आपको देंगे बने रहें वीडियो के अंदर गाड़ी की जो light है वो अमने open कर दी है देख सकते हैं आप गाड़ी की light टूटी हुई है दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आप गाड़ी की light है वो पुरी crack हो गई और अब नहीं light है वो गाड़ी के अंदर डालेंगे आपको दिखाएंगे, बने रहें आप वीडियो के अंदर दोस्तों जो light हमारी गाड़ी के अंदर लगने वाली है वो यही light है जो आप देख रहे हैं अपने mobile की screen के अंदर और मारुती सुजगी की shift desire गाड़ी की light है दोस्तों हमारा जो गाड़ी है वो second generation गाड़ी है जिसके अंदर यही वाली light लगती है और यह light बिल्कुल brand new नहीं है लेकिन दिखती brand new light है दोस्तों आप देख पा रहे हैं गाड़ी बिल्कुल एकदम नहीं जैसी लगेगी जब यह light लगेगी तो चलते हैं गाड़ी की और और आपको proper यहां पर गाड़ी में install करके दिखाएंगे कि light लगने के बाद कैसी दिखती है तो बने रहें वीडियो के अंदर आपको दिखाएंगे गाड़ी के अंदर अभी पूरा यहां पर आप देख पर है जगह खाली हो गई light की और यहां पर नई light है वो डालेंगे second hand used light है दोस्तों वो यहां पर हम install करने वाले हैं उसके बाद आप देखना कैसी लगती है हमारी गाड़ी के अंदर जो नई वाली light हम लगा रहे हैं उसका आप जुरूर कमेंट करके मेरे को बताएं दोस्तों गाड़ी का final look आपको दिखाना चाहते हो मैं गाड़ी में light लग चुकी है और गाड़ी के अंदर एक जो डेंट था आपने डेडियो गेंदर पोट यहीं पर था दोस्तों आप देख पर हैं जीरो डेंट आपको नज़य पर दिखाना पर पहले गाड़ी गेंदर पूरा प्रोपर काम किया गया दोस्तों गाड़ी के अंदर एक एक चीज़ का बड़ी मैंट से यहां पर डेंट को निकाला गया है और गाड़ी की जो फिनिसिंग है वो आप देख सकते है प्योर आप आपको लाइनिंग गाड़ी के अंदर नजर आने वाली है और एक परसेंट भी आपको काम में कहीं कमी नजर नहीं है यही है कि दोस्तो बहुत ही साफ सुतरा काम किया गया है लाइट का जो खर्चा और आपको बताने वाला हूँ कम् livestock motor के नाम से और उपर आप देख पर हैं राचिंदर पैंटर पीनिरजेंद्र के नाम से उपर आपको पोश्टर दिखेगा दोस्तों और यह पहली पारकिंग जब आप शिर्शा के पुल से होकर आओगे यहां पर तो पहली पार्किंग के अंदर इनकी सोप है यहां पर आप देख पार है कमबोज मोटर गेरेज के नाम से आप अपनी गाड़ी का काम यहां पर आप करवा सकते हैं तसलिवक्स काम यहां पर किया जाएगा दोस्तों जेंदर पैंटर भाई और सतिस डेंटर भाई तीन मकेनिक आपको यहां पर मिलेंगे जो गाड़ी के बिलकुल आप बोड़ी का जो काम है वो आप यहां पर करवा सकते हैं साथ में इंजन का काम भी यहीं पर किया जाता है दोस्तों वीडियो अगर आपको हमारी अच्छी लेगी और हमारा जो आज की जानकरी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिएगा शेयर करिए कोमेंट करिए चैनल पर आप नहीं है तो सब्सक्राइब के बटन को जरूर दबाना है साथ में बैल आइकन जरूर दबाईएगा और दोस्तों मिलते हैं ऐसी ही किसी नई जानकरी के साथ तब तक के लिए नमस्कार जै हिंद जै भारत